ही गाइज वेलकम बैक तो माई चैनल ग्लैमर समर और स्किन केर वेरी दिफिकल्ट बट मेरी डियाइवाइज रामिडी के साथ नॉट अट आल आज मैं आपके साथ एक ऐसे पैक के बारे में शेयर करने वाली हूँ जो आपकी टैन रिमूव करेगा और ये एक स्क्रब का काम भी करेगा इससे आपकी फेस की सारी टैन रिमूव हो जाएगी आप इस पैक को कहीं भी अप्लाई कर सकते हो तो चलिए जान लेते हैं फड़ा पड़ से यह पैक मैंने कैसे बनाया है इसमें मैंने किन-किन इंग्रेडियन्स का यूज किया है सबसे पहले मैंने इसके अंदर लिया एक चमच बेसन एक चमच चावल का आटा एक चमच टमैटो जूस एक चमच लेमन जूस और हाफ स्पूल कॉफी तो गाइस आपको इस जहाँ भी करना है उस जगह को सबसे पहले आपको पानी से वाश करलेना है अब जिस इस भी जगह पे जहां से भी आप इसकी टाप नी टान भी वह करना चाहते हैं वहाँ पे लगाओगे कुछ इस तरीके से इस पैक को आपको लगाना है पीस पर अप्लाइं करनी के बाद इसको आप 10 मिनट के लिए छोड़ दूँ तो गाइस दस दिनट के बाद आपको क्या करना है अपनी फीस को सर्कुलर मोशन में कुछ इस तरीके से मसाज करनी है आपको यह मसाज जेंटली करनी है करना है करने के बाद अपने फीस को पानी से वाश करना है आप एक टॉबल से अपने फीस को ड्राइ कर लो वाश तो एक बार में काफी अच्चे रिजरिट मिलेंगे आपको खुद ट्राइ करो इस फैस पैक को जाते हैं वहाँ अप्लाइ करके देखो आपको एक बार में ही काफी पर्त महसुन सुगा काफी अच्छा महसुन सूगा काफी इस तो गाइज तो गाइज आप इस पेक को जरूर ट्राइ करो यह पैक काफी ज्यादा अच्छा है और मैं इसको नजाने कितनी बार अपने फेस पे हर जगा हैं पे अप्लाई कर चुकी हूं और ट्रस्ट में गाइज भी काफी अच्छा और एफेक्टिव हैं और इसके बार क्या करना है करती हूं तो मैं अपने फेस पे इसका इस्तमाल करने चाहिए भस थोड़ी सी कॉंटिटी आपको चाहिए बस इतना ही आपको चाहिए और आपको कुछ इस सरीके से अपने पूरे फेस पे लगा लेना है प्लाई करते हैं कभी थोड़ी टाइम की बाद काफी ज़दा डाइ मैंसे सोने रगता है मेरी लिस के पास तो इससे क्या होता है? यह काफी अच्छा है इस बिको भी चिपचिप नहीं होती है और काफी अच्छा है skin के बिखकुल अंधर चला जाता है । नाच्रल लगता है और इवन टॉन देता है मेरी skincare को तो इसलिए मुझे वैसलीन तो काफे बदा पसल मैं इसलिए मैं इसका इस्तमान करते हूं सो गाइज अबर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज को लाइक करो अगर अभी ताथ आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब ने किया तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और आपको ये फेस्टेक कैसे लगा आप ये भी मुझे बता सकते हो कमेंट में लिखे तो please guys please मुझे बताओं और मेरे वीडियो को share करो thank you guys